लें जनाब, इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ आपको मैं समझाने वाला हूँ that is called median. Median का मतलब ही ये है कि centre point. Centre point obviously mean को भी अक्सर औकात समझा जाता है, लेकिन वो लिटरल सेंटर पॉइंट नहीं है। median जो होता है ये बिल्कुल डेटा का सेंटर पॉइंट है। मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके से सेंटर पॉइंट है और बहुत अच्छे से हमने इसको सीख लेना है। median क्या होता है, आपको मैंने बताया कि अक्सर औकात जब आप मीन लेते हैं तो मीन के अंदर प्रॉब्लम ये आती है कि मीन जो है अगर आउटलायर्स हों तो मीन साहब क्या करते हैं, साइड पे खिसक जाते हैं। लेकिन median जो है यहाँ पे हमें हेल्प आउट कर सकता है। हमारे पास नंबर है दस, बीस और तीस। इनका अगर हमने median लेना है तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, इनको सॉर्ट करेंगे, यानी कि असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में इसे सॉर्ट करेंगे। तो बेहतर ये होता है कि छोटे से बड़े की तरफ इसको ले जाओ, यानी कि दस, बीस और तीस कर लिया। अब इनका सेंटर देखो, यानी कि ये बीस जो है ये सेंटर है, इसके लेफ्ट साइड पे भी एक पॉइंट है, राइट साइड पे भी। सो दोनों साइडों पे मुतवाज़न पॉइंट्स को डिवाइड कर दो तो ये आपका सेंटर हो जाएगा। Now we can say कि यहाँ पे जो median है that is twenty. Obviously जो सेंटर पॉइंट है उसी को हम median बोलते हैं। अब अगर इसको समझना है तो आप ऐसा देख सकते हैं कि एक सेंटर है डेटा का, जैसे हमने पहले देखा, और उसके राइट और लेफ्ट साइड पे इक्वल डेटा जो है वो पड़ा हुआ है। इक्वल इतना मुतवाज़न है कि सेंटर जो है इस डेटा का वो उनको ना तो इस चीज़ को नीचे गिरने देता है ना इस चीज़ को नीचे गिरने देता है। और आप इसी को वो पार्क में लगा हुआ झूला भी समझ सकते हैं कि उसके राइट पे साइड पे भी उतना ही वजन है और लेफ्ट साइड पे भी उतना ही है, और ये बिल्कुल सेंटर है, यानी कि ये दोनों ने इसको इक्विलिब्रियम में रखा हुआ है। So this is called median. ठीक है, median का एक और कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा देता हूँ कि median का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा है, ये आउटलायर्स इस पर कोई इम्पैक्ट नहीं करते। आउटलायर्स का कोई इम्पैक्ट नहीं है। Outliers can can be handle. कैसे, अभी आपको मैं दिखाता हूँ। हमने दस जमा बीस जमा तीस जमा दो सौ, इसको हमने रिजॉल्व किया था मीन को जब पढ़ रहे थे, तो ये तकरीबन आता है हमारा दो सौ साठ डिवाइडेड बाय चार, चार छः बार चौबीस, दो इधर आ गए, चार पाँच बार बीस, तो हमारे पास सिक्सटी फाइव इसका आंसर आता था। यानी कि जो दस, बीस और तीस की एवरेज थी, अगर हमारे पास दो सौ एक आउटलायर है और दस, बीस और तीस की अगर हम एवरेज देखें, this could be sixty by three is equal to twenty, तो ट्वेंटी से पैंसठ तक चला गया था। अब हम देखते हैं कि क्या median में ऐसा होता है या नहीं होता। तो हमारे पास डेटा है दस, बीस, तीस और फिर आ गया दो सौ। ठीक है, अब आपको भी पता है कि हमारे पास यहाँ पे आ गए हैं एक, दो, तीन, चार पॉइंट। अगर ताक अदाद होते तो हम सेंटर इसका देख लेते कि जी ये बीस है। से फॉर एग्जांपल हमारे पास तीन पॉइंट है, दस, बीस, तीस, इसका सेंटर है जी बीस, ऑब्वियसली इसका median भी यही है। लेकिन अगर हमारे पास जुफ्त तादाद है यानी कि इवन नंबर्स हैं, then how we will find the median. हम क्या करेंगे, दस, बीस, तीस और दो सौ। अब हमने इस साइड से भी एक छोड़ा, इस साइड से भी एक, सेंटर में बचे दो पॉइंट्स, यानी कि बीस भी सेंटर में बच गया और तीस भी। हम बीस और तीस की एवरेज ले लेंगे, divided by two, this is twenty five. ठीक है, आपको भी पता है तीस और बीस पचास बाई दो ट्वेंटी फाइव। तो आपने देखा कि बीस से सिरक के सिर्फ और सिर्फ ये पच्चीस पे गया, ठीक है। ये मीन जो है ये कहाँ पे चला गया, बीस से सिरक के पैंसठ पे, ठीक है। सो इसका मतलब अगर आउटलायर आ भी जाता है इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट नहीं पड़ता median पे। सो इस वजह से हमें median को भी कंसीडर करना पड़ता है whenever we are dealing with something big, ख़ासतौर पे हाउसिंग प्राइसेस को लेके। And this is how median can help us to actually work with outliers. अगर आपके डेटा में आउटलायर है तो median आपको अच्छा खासा हेल्प आउट करते हैं। यही वजह है कि जब आप नल वैल्यूज़ को इम्प्यूट करते हैं, नल वैल्यूज़ को, तो यूजुअली लोग प्रेफर करते हैं median को यूज़ करना, ठीक है। यानी कि अगर मेरे पास कोई नल वैल्यूज़ है इनसाइड टाइटैनिक डेटा एज के कॉलम के अंदर, तो मैं नल वैल्यूज़ को अगर इम्प्यूट करूँगा मैं median के साथ करूँगा। रीज़न क्या है, because this is robust to outliers, कि इसका कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आउटलायर्स हुए तो मीन ने क्या करना है, उसने ख़राब कर देना काम और हैवी वैल्यू दे देनी उन्हें, ठीक है, जिससे सारे का सारा डेटा स्क्यू हो जाएगा। एंड then अब आपके पास अ, जब स्क्यूड डेटा होता है ना, समथिंग लाइक दिस, जो एक साइड से पिचका हुआ हो, median जो है ये एक्चुअल में डेटा का सेंटर हमें बताता है। मीन जो है ये हमें डेटा जहाँ पे ज़्यादा इकट्ठा हुआ है वो चीज़ बताता है, ठीक है। सो अक्सर औकात जब आपकी स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन होती है, जो राइट साइड पे होता है ना वो median आपका बिल्कुल डेटा के सेंटर में आ रहा होता है और लेफ्ट साइड पे आपके पास दूसरा डेटा होता है। सो वी विल अंडरस्टैंड जब हम डिफरेंट किस्म की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उन्हें पढ़ेंगे तब ये चीज़ आपको ज़्यादा समझ आ जाएगी। median जो है ईजी टू एक्सप्लेन भी होता है। अब आपको एक मैं नंबर देता हूँ, आपने इसका median निकालना है। तीस, बीस, दस, पचास, साठ, नब्बे, पाँच, दो, ये इसका आपने मुझे median निकाल के बताना है कि इसका median क्या है, ठीक है। ये आपके पास डेटा पॉइंट्स है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ डेटा पॉइंट्स हैं, आठ डेटा पॉइंट्स हैं, इनका मुझे आपने median निकाल के बताना है और कमेंट सेक्शन में लिखना है लेट्स सी कि किसका आंसर जो है वो बेस्ट आता है। And your time starts now, आपके पास दो मिनट है। <coughs> अभी यहाँ पे पता चल जाना है किसका आंसर ठीक है। आप में से काफ़ी लोगों के आंसर्स आना स्टार्ट हो गए हैं। देन अब मैं आपको यही चीज़ सॉल्व करके दिखाता हूँ कि ये किस तरीके से रिजॉल्व होगी, and then we will see इसका फ़ायदा कितना है। सबसे पहला काम आपने ये करना है, आप में से काफ़ियों ने क्या किया होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दो चार यहाँ से छोड़ दी, चार यहाँ से, तो आपने सेंटर वाले लेके इनकी एवरेज ले ली होगी। दैट इज़ रॉन्ग। आपने पहले तो छोटे नंबर को लिखना है, सॉर्टिंग करें, दो पाँच, फिर आ गया दस बीस तीस, फिर आपने लिखना है पचास, फिर लिखना है साठ, फिर लिखना है नब्बे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हो गए। अब हमने ये वाले सेंटर पॉइंट्स ले लिए दो, क्योंकि इवन नंबर है तो दोनों सेंटर वाले ले लिए, तीन इस जगह पे छोड़ दिए, तीन इस जगह पे। अब बीस और तीस ये हो गए जनाब, बीस जमा तीस डिवाइडेड बाय दो, ये बनता है पचास बटा दो, दो पच्चीस बार पचास। ये इसका आंसर है, median इसका पच्चीस है। अब आप में से जितने लोगों ने पचपन लिखा था, जितने लोगों ने पैंतीस लिखा था, जितने लोगों ने कुछ और लिखा था, that is totally wrong. So पच्चीस इसका जो है मेरे पास इसका आंसर आ रहा है। अब जिस जिन लोगों ने पचपन लिखा है या कुछ और लिखा है, they need to be very careful about that. जो गलत चीज़ है उसको समझें और इसको रिजॉल्व करना सीखें। Sorting is the must thing to do. Sort करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। समझ आई बात की? इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ कि मैं रस्सा कशी की टीम बना रहा हूँ, ठीक है, और जो छोटे बच्चे हैं वो सारे एक साइड पे कर देता हूँ, बड़े बच्चे एक साइड पे कर देता हूँ। So that would be wrong. So usually क्या होता है, एवरेज के अंदर ये केस होता है कि आपके पास जैसा डेटा वैसे लें, लेकिन अक्सर औकात आपने क्लासेस को असेंबलीज़ के अंदर जब सॉर्ट आउट करना होता है, सो आप क्या करते हैं, जब कितारें सुबह को बनती हैं ना असेंबली के अंदर, छोटा बच्चा उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, तो ताकि पिछले बंदे को आगे वाला व्यू नज़र आए। या आप ग्रुप फोटो देख लें जिसमें सॉर्टिंग होती है, बड़ी चीज़ों से छोटी चीज़ की तरफ या छोटी से बड़ी की तरफ। तो it's up to you how you sort the data. Data को सॉर्ट करने के बाद आपने फिर उसका median जो है वो देखना है, ठीक है जी। समझ आ गई median की? और median ज़्यादातर होता है रियल एस्टेट के दुनिया के अंदर ज़्यादातर यूज़ होता है, रियल एस्टेट की दुनिया के अंदर, जो मैंने आपको पहले भी एग्जांपल दी कि फ़लाँ हाउस की प्राइस कितनी है, उसका median कितना है, median इनकम कितनी है, इनकम के डेटा के ऊपर ये यूज़ होता है, क्योंकि अगर एक बंदे की आपके घर में से पाँच लाख सैलरी है और दूसरे बंदे की पच्चीस हज़ार है, तीसरे की तीस हज़ार है, तो हम कभी नहीं कह सकते कि चौथे की अगर दस हज़ार है, हम कभी नहीं कहेंगे कि ऑन एन एवरेज ढाई लाख रुपया घर में एक बंदा कमा रहा है। It's impossible. इस वजह से हम क्या करते हैं, median इनकम देखते हैं कि median इनकम क्या है, पैंतीस और तीस को जमा करके इनका जो सेंटर बनेगा वो median इनकम होगा। क्यों? क्योंकि हमने ये तो हम कह नहीं सकते हर बंदा ढाई लाख कमा रहा है, ये तो फिर ढाई को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तकरीबन आपका दस लाख रुपया बन जाएगा। So this is not how you calculate. इस वजह से इनकम के डेटा पे भी median हम देखते हैं, ठीक है, रियल एस्टेट के डेटा पे भी हम median देखते हैं। मिसाल के तौर पे आपके एरिया के अंदर सब ने घरों की जो प्राइस रखी है वो चालीस लाख, पचास लाख, साठ लाख रखी है। एक बंदा आता है एक कनाल की कोठी और प्लाजा ही ऐसा बनाता है, उसकी रेट ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो ज़रूरी नहीं है कि उसका रेट बढ़ने से बाकी भी उसकी तरफ रेट बढ़ा दें फ़ौरन ही। You need to find out a median over there, ठीक है। Order your step and find the median value. इस तरीके से हम median जो है वो कैलकुलेट करते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि median किस तरीके से आप पाइथन के अंदर कैलकुलेट करते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि median होता क्या है। राइट जी, लेट्स सी, मैं स्क्रीन आपके सामने लेके आता हूँ। ये स्क्रीन आपके सामने आ गई है जी। अब हम क्या करते हैं, हमारे पास डेटा वही है, मैं यहाँ पे इसको median दे देता हूँ। median कैलकुलेट करने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहली चीज़ आपने अपना डेटा जो है कोई भी लेना। फॉर एग्जांपल मेरे पास जो डी एफ डॉट हेड यानी कि टाइटैनिक का जो median डेटा है वही देख लेता हूँ, टाइटैनिक का डेटा। अब मैंने एज के कॉलम का median लेना है, तो सिंपली मैं क्या करूँगा, डी एफ के अंदर एज, एज लेने के बाद डॉट median, ये मेरे पास इसका median आ गया। और ये पांडास की लाइब्रेरी को यूज़ करके हमने लिया है। अट्ठाईस median है। अब इसका मैं आपको डी एफ के अंदर एज डॉट मीन लिखते हैं तो ये जनाब उनतीस इशारिया उनहत्तर मीन है, अट्ठाईस median है। और median की वैल्यू वही होती है जो यूजुअली आपके डेटा पॉइंट्स के सेंटर में होती है, ठीक है। This is how you can actually calculate a median. और median को कैलकुलेट करना इतना आसान है, इसकी कोई इक्वेशन नहीं है, सिर्फ मेथडोलॉजी है जो मैंने आपको दिखाई और आप इसकी बेस पे अपना डेटा का median जो है उसे कैलकुलेट कर सकते हैं। होपफुली यहाँ तक आपको समझ आ गया। अब मुझे बताएं कि एक एग्जाम्पल हम और देखते हैं, इसको आपने लिख के बताना है कि इसका median क्या है। मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ। ये आपके पास एक एग्जाम्पल है ताकि आपको median पक्का हो जाए। तीन, एक इशारिया पाँच, दो, पाँच, चार इशारिया पाँच, तीन, दो, एक, पॉइंट फाइव। इसका आपने median लेके बताना है कि इसका median क्या है। वैल्यू है हमारे पास दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ, ये हमारे पास वैल्यूज़ हैं जी। क्या median है जी इसका?
इसका median आप बताएंगे तो इजी हो जाएगा आप लोगों के लिए। ओके, अगर आपको median इसका कैलकुलेट करना आ गया और समझ आ गई है तो please write down in the comment section.